नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमी और आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल इमिजिनेट प्रो पे दोस्तों आज हम पेपर फर्ष्ट आईसीटी में मोश्ट इंपोर्टन टॉपिक की बात करने वाले हैं binary number, octal number, hexadecimal number के बारे में बात करेंगे इनको किस तरह से हम decimal में convert करते हैं ये बताएंगे और इसमें से दोस्तों question 2012 से लेके 2020 तक repeat हुए हैं बहुत question इसमें से आए हैं सबसे पहले दोस्तों इस topic में से आपको question दिखाऊंगा कि किस तरह से question आए और उसके बाद हम theory करेंगे और अच्छे तरीके से इस topic को जानने की question करेंगे तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके दर आपको all 10 unit के study notes मिलेंगे वीडियोस मिलेंगे add-free 2012 से लेके June 2020 तक question paper मिलेंगे topic wise question भी मिलेंगे आज तक जैसे कि research के जो question आए वो लग है teaching के लग है और most repeated होने वाले question के बारे में आपको videos दी जाएंगे पलस में notes दी जाएंगे और दोस्तों अभी offer चल रहा है happy new year offer चल रहा है तो जल्दी से जल्दी किसी भी दोस्तकों अगर ये course जोइन करना है तो आप हमें whatsapp no.80531-24204 पे हमें message कर सकते हैं और link आपको video description box में भी मिल जाएगा thank you दोस्तों दोस्तों सबसे पहले मापको इसमें से कुछ question दिखा देता हूँ जो हमारे exam में है ये देखे ये June 2012 का question paper है और इसके अंदर question number 28 देख सकते हैं यहाँ पर Hindi English दोनों में हमने दिया हुआ है यहाँ पर ये दोस्तों decimal में दिया हुआ है थ्री अंक दसमलों संख्या है इसको हमें bits में convert करना है यानि कि थ्री decimal संख्या है इसको binary में convert करना है इसी तरीके से आगे और question दोस्तों ये देखे दिसमर 2012 का question paper है और इसके अंदर इन्होंने decimal 17 को ये बताना है कि कौन सा इसमें से सही है यानि कि इसमें भी हमें conversion करना है और आगे मैं बताता हूं दोस्तों ये देखे ये जून 2013 का question paper है और अब ये देखे दोस्तों दिसमर 2014 का question paper है और इसमें इन्होंने कहा है कि A से F तक किसके अंदर use किया जाता है और यही question दोस्तों डिट्टो कोपी में आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह से 2020 के अंदर repeat हुआ है यहाँ पर देखिए A से F तक हम किसके अंदर use करते हैं इसका अंदर एसी hexadecimal के अंदर use करते हैं और अब यही question आपको मैं डिट्टो कोपी दिखाने वाला हूँ कहां आया है यह देखिए यह हमारा question paper है 2020 का question paper है और इसके अंदर मैं दिखाता हूँ कहां पर यह question repeat हुआ है हमारा और डिट्टो कोपी question आते हैं दोस्तों हमारे यह देखिए यह रहा हमारा यह देखिए 249-2020 evening shift का paper है और इसके अंदर आप यह देख सकते A से F तक system किसके अंदर use होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं exact decimal number इसका answer आ रहा है तो दोस्तों आप अपनी आँखों से live देख लीजिए किस तरह से question डिट्टो कोपी repeat होते हैं और दोस्तों आपको बहुत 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 बार कहे चुका हूँ कि आप old year question paper जरूर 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 कीजिए उसमें से ब binary में convert करना है आप यहां पर हिंदी में देख सकते हैं और इंगलिस में भी मापको दिखा देता हूँ यह रहा binary equivalent of decimal number 35 is equal to यह हमें बताना है तो दोस्तों यह topic समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि binary number क्या है octal number क्या है hexadecimal क्या है और यह देखिए आगे फिर एक और question आगा है दोस्तों यह देखिए जून 2015 के अंदर है और इसके अंदर यह रहा यह देखिए decimal number 35 को binary के अंदर convert कर रहा है binary equivalent of decimal number 25 आप देख सकते हैं कितने question repeat हो रही है और अभी तो देखिए मैंने 2015 तक दिखाए उसके बाद और बहुत से question है decimal number binary number में से बहुत question आए हुए औ दिखा रहा है तो यह सभी question हम करेंगे दोस्तों आगे की वीडियो में हम यह सभी question करेंगे लेकिन इस से पहले हमें समझना जरूरी है इस concept को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि binary number, octal number और hexadecimal number क्या होते हैं देखिए सबसे प binary number के अंदर दोस्तों दो digit होती है हमारे पास 0 और 1, every number represent with 0 and 1 in this number system, इस number system के अंदर दोस्तों जो भी हमारी पूरी की पूरी digit है वो 0 और 1 के दवारा ही represent की जाएगी, अब बेस of binary number system is 2, इसका बेस कितना होता है दोस्तों, बेस इसके अंदर 2 होता है, यह 2 होता है दोस्तों और इसके अंदर जो भी digit है वो 0 और 1 के दवारा represent की जाएगी, अब देखी इसके अंदर मापको दिखाता हूँ, यहाँ पर जितनी भी digit है यह देखी, 101010 के अंदर represent हो रही है और इसका base के है दोस्तों, base हमारा 2 होता है, तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से इसको समझ सकते हैं, अब आगे हम बात करेंगे कि binary को decimal में किस तरह से convert करते हैं, लेकिन उससे पहले इसकी basic जानकरी हम ले लेते हैं, आगे हम बात करते हैं, दोस्तों, आगे हमारे पास है octal number है, देखे, octal number system के अंदर क्या होता है दोस्तों, हमारे पास only 8 digit होती है, और 8 यह जो 8 digit हो होती है, ना कि 1 से लेके 8 तक नहीं होती, 0 से लेके 7 तक होती है, और यह every number value represent with 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, इसमें जो भी digit होती है, वो 0 से लेके 7 तक के बीच में होती है, यह चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों, octal के अंदर total digit कितनी होती है, हमारी 8 होती है, लेकिन वो कहां तक होती है, 0 से लेके 7 तक हमारी होती है, ना कि 8 तक, 8 तक नहीं होती, 0 से लेके 7 तक होती है, यह चीज़ आप ध्यान में रखना, इसमें confused मत हो जाना, और आगे मैं दिखाता हूं दोस्तों, इसके अंदर आप इसके पहचान कैसे करेंगे, और इसका जो base होता है, दोस्तो octal number का base कितना होता है, वो 8 होता है, यहाँ पर हमारे पास जैसे यह digit है, 172 यहाँ पर दी हुई है, तो इसके अंदर जो हमारी digit है, 172 यानि कि 0 से लेके 7 तक के बीच में यह हमारी digits है, और इसका जो base है दोस्तों, base यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो अब इस तरह से इसको याद रख सकते हैं, और आगे हम बात करके दोस्तों, आगे आता है हमारे पास decimal number system, अब देखे decimal number system के अंदर जो digits होती है, वो 10 होती है, और यह 10 digit 0 से लेके 9 तक होती है, यह चीज आप ध्यान रखना दोस्तों, जितनी total digit होती है, उससे एक कम हमारे पास counting हम करते हैं, और इ total digit कितनी होती है, हमारे पास 10 होती है, 0 से लेके 9 तक इसको represent करते हैं, यह चीज आप ध्यान में रखना दोस्तों, आप गलती मत कर देना इसके अंदर, और इसका जो base होता है, वो कितना होता है दोस्तों, base होता है, इसका 10 होता है, जैसे यह देखिए, यह रहा हमारा, यह आ हमारी क्या है दोस्तों, यह हमारी decimal number system है, और इसका base कितना है, base यहाँ पे, 10 यहाँ पे दिया हुआ है, ठिक, आगे हम बात करते हैं, दोस्तों, hexadecimal number की बात करते हैं, और इसमें से अभी हमने question देखा न, 2014 में भी repeat हुआ है, और 2020 में भी यह question repeat हुआ है, यह देखिए दोस इसमें alphabetical, alphabet भी होते हैं और numeric भी होते हैं, दोनों चीज इसके अंदर होती है, और 0 से लेके 9 तक और A से लेके F तक इसकी value होती है, total digit हमारी कितनी होती है, 16 digit इसके अंदर होती है, और इसको represent किस से करते हैं, दोस्तों, इसको represent करते हैं, 0 से लेके 9 तक और A से लेके F तक, 0 एक दो तीन चार पांच से साथ आठ नो ये कितनी होगी ये होगी हमारी total 10 value होगी 10 digits होगी हमारी ये 10 होगी उसके बाद में ये देखिए A B C D E F ये कितनी होगी ये हमारी 6 होगी 10 और 6 total कितनी होगी 16 value हमारे पास होगी अब देखिए यहां पर आप इसको तो इस तरह से भी समझ सकते हैं hexadecimal decimal और इसकी जो value होगी दोस्तों ये देखिए 0 से लेके अगर हम 9 तक बात करें दोस्तों तो ये तो 0 से लेके 9 तक ही होगी और A की value 10 के equal B की 11, C 12, D 13 और E 14 और F 15 ये चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों ध्यान रखना ये का आप कफी confusion मा ना हो जाना A से लेके F तक represent करते हैं और F की value कितनी होती है हमारे पास F की value होती है 15 और A की value कितनी होती है 10 तो ये ध्यान रखना तोड़ दूँगा मैं अगर आप ये भूल देना तो अच्छी बात नहीं है बहुत अच्छे तरीके से मैं आप सभी को समझा रहा हूँ अगर फिर भी आ आप गल्ट कर देंगे ना तो देख लेना मेरे से बुरा कोई होगा घर आके तोड़ूगा ने ठीक है आगी बात समझवें तो चलिए कोई नहीं और अब हम बात करते दोस्तों की इनके base की बात करते हैं तो base इसके अंदर जो होता है दोस्तों base हमारा 16 16 होता है और सभी को दोबारा सब देख लेते हैं binary, octal, decimal और hexadecimal को एक बार फिर से देख लेते हैं इसके अंदर आप देखें जैसे की binary की बात करें दोस्तों binary के अंदर जो digits होती है 0 और 1 होती है और इसका base कितना होता है 2 होता है octal की बात करें तो दोस्तों total digit कितनी होती है इसके अंदर 8 होती है और 0 से लेके 7 तक होती है और base कितना होता है 8 होता है फिर decimal की बात करें तो decimal होता है दोस्तों 0 से लेके 9 तक total कितनी होती है हमारे पास 10 और base भी कितना होता है 10 होता है hexadecimal की बात करें तो दोस्तों 0 से लेक 9 तक होती है और A से लेके F तक इसकी value होती है और इसके अंदर total कितने होते दोस्तों digit हमारी 16 होती है बेस कितना होता है 16 इसका होता है तो आप इस तरह से इसको याद रख सकते हैं और ये सभी चीज़े याद होगी ना दोस्तो आप जैसे तैसे करके कैसे भी मुझे नहीं पता आप याद कर लेना आप चाहिए इंजेक्शन लगवाईए चाहिए आप घूंटी पीजिए इसकी चाहिए कुछ भी कीजिए आपको बस याद होना चाहिए ठीक है और अगर कोई प्रोबलम आए तो आप हमें वट्सप पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं या आप हमारी एप निमीज नेट डाउनलोड कर सकते हैं और एक चीज़ और हम आपको बता दू दोस्तों जैसे कि हमने यहाँ पे 2012 से लेके 2020 तक कोश्चन अलग-लग कियो हैं जैसे कि ICT के आज तक जो भी कोशन आए वो अलग है टीचिंग के अलग है कमनी किसन के अलग है इसके साथ साथ आपको सभी study notes मिल जाएंगे all 10 unit के study notes मिल जाएंगे अगर आप हमारा paid course जोइन करना चाहते हैं तो paid course भी जोइन कर शकते हैं और अब हम बात करते हैं दोस्तों conversion की बात करते हैं कि किस तरह से हम convert करेंगे binary number को decimal number में किस तरह से convert करेंगे और जैसे ये चीज़ आई थी ना शुरू के अंदर मैं बता जिता हूँ जैसे binary number को decimal में किस तरह से convert करेंगे यह देखिए, binary to decimal और octal to decimal और hexadecimal to decimal किस तरह से convert करेंगे यह चीजे हमें पता होना ज़रूर है दोस्तों, अब इसी पर बात करते हैं यह वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है दोस्तों, लेकिन आपको देखनी पूरी है पूरी देखनी है अगर आप यह वीडियो अच्छे से देख लेते हैं तो आपका एक concept बहुत अच्छे से clear हो जाएगा ठीक है? जी, चलिए बात करते हैं अब हम सबसे पहले convert binary number binary number को हमें decimal में convert करना है और binary number क्या दिवा है? 1101 और base 2 दिया है इसको हमें decimal में convert करना है अब देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए कहां सो रहे हैं? अब ध्यान से देखिए binary number को हमें decimal में convert करना है किस तरह से convert करेंगे? यह देखिए मैं बताता हूँ आपको binary number हमारे पास क्या दिया हो है? 1101 दिया हो है यह देखिए step 1 बिल्कुल असानी से समझा रहा हूँ दोस्तो ध्यान दे लेना, अथ्ये से समझ लेना ठीक है? अब देखिए यहाँ पे हमारे पास जो digits दी हुए है 1101 दी हुए है इसको हम इस तरह से लिख लेंगे 1101 हमने यहाँ पे लिख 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 दोस्तो बाइनरी नमबर में बेस केतना होता है तो हम क्या करेंगे दोस्तो यह जितनी भी हमारे पास digit है उनके नीचे 2-2 लिख देंगे और उनकी पावर 1-2-0, 1-2-3 इस तरह से बढ़ाते जाएंगे यह देखिए 1 के नीचे 2 लिख दिया फिर 0 के नीचे 2 लिख दिया फिर 1 के नीचे 2 लिख दिया यानि कि सभी के नीचे हमारा जो यह बेस है ना बेस दो यह सभी के नीचे लिखते जाएंगे उनकी पावर हम 0-1-2-3 यहां पर कर देंगे यह चीज समझ में आगी आपको आगी ना आगी होगी चलिए थैंक्यू वेरी गूट देखिए अब किसी भी कोई भी हमारे पास digit है ध्यान रख लिजी आप कोई भी हमारे पास digit है उसकी पावर अगर हम 0 करें किसी भी digit की पावर 0 करें तो वो equal to 1 होगा हमारे पास जैसे मान के चलिए हमारे पास 8 है 8 की पावर अगर 0 है तो वो equal to किसके होगा 1 के होगा ठीक है ये चीज़ आप ध्यान रख लिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारे पास है ये देखिए ये हमने 1 1 के नीचे 2 लिखा 2 की पावर 0 फिर 2 की पावर 1, 2 की पावर 2, 2 की पावर 3 ये लिख लिए हमने यहां तक हमने ये काम क्या है ये काम हमने कर लिया अब देखिए अब हम क्या करेंगे नंबर 2 यहां पर क्या आता है यहां पर हम क्या करेंगे ये जितनी भी हमारी पावर है ना दो की पावर एक किसके बराबर हो गया दो हो गया अब देखे दो की पावर दो किसके बराबर हो गया चार हो गया अब कई दोस्तों को पावर के बारे में अगर ना पता है तो मैं बता देता हूं यह देखे टू की पावर थरी है इसका मतलब क्या है दोस्तों टू की पावर थरीका मतलब यह है, दो को तीन बार गुना करना है, दो गुना में दो, गुना में दो, दो दुनी चार, दो दुनी चार और चार दुनी आठ, यहां पर हमारे पास आठ आ गया, ठीक है, इतना समझ में आया, यहां तक आया क्या, आ गया, वेरे गूड, चलिए, किसी को नहीं आया कोई बात नहीं दोबरा बता देते हैं जी इसमें क्या होगा देखे नंबर step 1 के अंदर step 1 के अंदर क्या होगा जो हमारी binary digit दी हुई है binary number जो दी हुआ है वो हम पहले इसे simple इस तरीके से लिख लेंगे उसके बाद में इनके नीचे जो हमारा base कितना है binary के अंदर two base होता है तो दो लिख लेंगे दो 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 जितने भी हमारे पास यहाँ पर digit है उनके नीचे दो दो लिख लेंगे उनकी power लिखेंगे 0, 1, 2, 3 इस तरह से हम आगे बढ़ाते जाएंगे अगर यहाँ पर आगे होता तो हम बढ़ाते लेकिन हमारे पास चार यह तो चार बार दो लिख रूनकी power लेंगे दी अब इन power को हम दोस्तों यहाँ पर convert कर देंगे यहाँ पर convert करेंगे तो क्या होगा दोस्तों टू की पावर जीरो है और किसी भी डिजिट की पावर अगर जीरो होते है तो वन के एकवल होता है दो की पावर एक दो दो की पावर दो दो दुनी चार दो की पावर तीन किस के एकवल है आठ के एकवल है नमबर एक स्टेप समझ में आगे ना आगे ना वेरी गुड शाबा करके हमने लिखा था इसको हम ऊपर वाले से गुना कर देंगे रुकी यह देखिए अब जो हमारे पास यह result आया था पावर को convert करने के बाद में अब इसको हम इससे multiply कर देंगे यह देखिए यह उपर वाले चीज थी हमारी decimal वाली चीजे थी ठीक है इसको multiply करेंगे इनसे यह जो हमारी आई थी power में convert करने के बाद एक को एक से multiply करेंगे एक आजएगा 0 को 2 से करेंगे तो 0 आजएगा एक को चार से करेंगे चार आजएगा एक को आठ नगे तो 8 आजएगा तो यह टोटल कितना हो गया अब इन दो इन आ जाएगा तो इस तरह से हैं दोस्तो और step number 2 और 3 एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आपको कोई problem ना हो यह देखिए यह हमने power में convert किया था power में convert करने के बाद में इसको हम इससे multiply कर देंगे यानि कि इसको हम इससे multiply करेंगे 1 को 1 से करेंगे 1 2 को 0 से अब इन सभी को number 3 step के अंदर प्लस कर देंगे तो इतना अजीए बहुत असान है बिलकुल असान है ठीक है तो बिलकुल ऑसान है और अब देखी एक मैं आपको assignment क्या आते हैं आपको assignment दूँगा मैं आपको app के अंदर दूँगा app के अंदर दे देंगे वहाँ पर ठीक है या फिर हम live mock test लेंगे आप करके देखना इस related question आई हुए exam के अंदर आप वो करके देखना आपको अच्छे से समझ में आजेंगे अगर नहीं आते तो हम live class लेंगे और live class के अंदर ये question करवाएंगे तो उसमें हम देखेंगे किसको आ रहा है किसको नहीं आ रहा और जिनको नहीं आएगा तोड़ूगा पहले बता रहा हूँ बहुत तोड़ूगा मैं तुम्हें समझ लो अच्छे से समझ लो अगर कोई प्रोब्लम है ना तो आप हमें एप के अंदर बता सकते हैं या फिर आप हमें WhatsApp पे contact कर सकते हैं जी चलिए very good अगला question देखते हैं दोस्तों हमारे पास है आगे हम बात करते हैं दोस्तों octal को decimal में convert किस तरह से करना है अब देखिए हमारे पास चीजे आगी क्या आगी octal number octal number को हमें decimal number में convert करना है अब देखिए octal में बात कि थी base कितना होता है 8 और 0 से लेके 7 तक इसमें digit हो सकती है ठीक है चलिए हमारे पास octal number है 1121 यह हमारे पास octal number है इसको convert करना है decimal के अंदर तो number एक step हमारे पास क्या था दोस्तों number एक step यह था कि यहाँ पे जितना भी base है ना base कितना है हमारे पास 8 है यह देखिए यह रहा हमारे पास 8 इसका base है तो इन सभी के नीचे 8 8 लिख देंगे दोस्तों 8 की पावर 0 8 की पावर 1 8 की पावर 2 8 की पावर 3 यहाँ पे हमने लिख दिया अब क्या करेंगे इनकी जो पावर है पावर को हम convert करेंगे आठ की पावर 8 की पावर 0 किसके को होता है जीरो अरे घुशा लगेगा 1 मैंने बताई नहीं था कोई भी डिजिट है किसी भी डिजिट की पावर अगर 0 है तो किसके पराबर होगा 1 की पावर होगा वेरी गुड़ आगी समद में और 8 की पावर 1 8 हो गया 8 की पावर 2 8 8 64 64 64 होता है भाई गल्द मत करो और 8 की पावर 3 किसके इकुल होगा 512 512 कैसे आगया 8 की चोबिस आना चाहिए पिटो के क्या 8 की पावर 3 अरे भाई साब रुपी बताता हूं 8 की पावर 3 8 गुणा में 8 और गुणा में 8 यह देखी 8 8 64 ठीक है चोबिस смों फिर 8 से गुणा करें गे तो कितना आजएगा 512 नी आजाएगा क्या पगले कहां क्षोई हो गए हो जी वेरे गुड यह हमारे पास आजाएगा पावर में जब हम convert करेंगे ठीक है power में convert करने के बाद हमारे पास ये चीज आगी ठीक है power में convert करने के बाद और step number two हमारा क्या था step number two के अंदर क्या था कि ये जो power में convert करने के बाद जो आया है इसको हम इससे multiply करेंगे है ना आ रहा ना याद very good अब देखी इसको जब हम इससे multiply करेंगे तो एक को एक से multiply करेंगे तो एक आ गया आठ को दो से multiply करेंगे तो आठ दुनी 16 आ गया 64 को एक से multiply करेंगे तो 64 आ गया 512 को एक से multiply करेंगे तो 512 आ गया और नमबर 3 step में क्या करेंगे इन सभी को हम जोड देंगे एड कर देंगे है न 512 पलस में 74 पलस में 16 पलस में एक इन सबी को पलस करें तो कितना आजएगा 5000 तिरान में हमारे पास आ जैएगा जी है न तो हमारे पास corridor number 1121 और इन भाई साब को नहीं यह देखो यह सोच रहें कैसे वहां क्या हुआ यह बहन जी देखो कितनी confusing है यह बहन जी है ना चली कोई नहीं में फिर शिमा आपको बता देता हूँ और जिनके समझ में आगे है वो वीडियो स्किप करके थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं यह हमारे पास octal number नमबर है octal number की जो बेस होता है हमारे पास eight होता है eight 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 लिखेंगे सभी के नीचे और उनकी पावर zero one two three यह लिख देगे और इसको फिर हम convert करेंगे यह पावर को convert करेंगे पावर को convert करने के बाद क्या जाएगा one eight और 64 और 500 और उसके बाद में हम क्या करेंगे ये हमारे पास जो आई है वल्य आई है इसको हम किसे मल्टिप्लाइक करेंगे ऊपर ये जो हमारे on the limiting पास या जाएगा इन सभी को फिर step number 3 के अंदर add कर देंगे कितना असान है यार कितना असान है बिल्कुल आसान है वेरिगे क्या बास चलिए आगे हम आगे एक और रहता है हमारे पास क्या रहता है हमारे पास रहता है hexadecimal number ha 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 hexadecimal number जी इसमें सब्सक्राइब है और अभी मैंने दिखाया भी था आपको ठीक है चलिए हम बात करते हैं नंबर 3 पे hexadecimal को decimal में किस तरह से convert करेंगे यह थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लेकिन ऐस संभव नहीं है बिल्कुल हम असान बना देंगी इसको ठीक तो थोड़ा सा ध्यान देना इसमें देखें यहां पर सबसे पहले बात आती है कि हमारे पास hexadecimal number ac9 दिया है और इसको convert करना है decimal number के अं 16 हमारा base होता है ठीक है number एक चीज आप यह ध्यान रखना कोई भी हमारे पास decimal number दिया हुआ है उसका base कितना होता है यह आपको पताना जिरूरी है चली very good hexadecimal number का 16 number base होता है अब देखें इसको किस तरह से convert करेंगे number एक चीज यह आती है दोस्तों हमने पहले ही पढ़ी थी hexadecimal number के अंदर जो digit होती है 0 से लेके 7 तक होती है और A से लेके 9 तक होती है और A से लेके F तक होती है यह चीज हम पढ़के आए है अभी ठीक है यह चीज पढ़के आए है अब देखिए हमारे पास है A C 9 है 9 की value 9 है यह हमें पताईए A की value 10 है यह मैंने उपर बताईए है गोशा लगा दूँगा खींच के बोल रहा है हो ऊपर बताईए मैंने आपको A की value 10 है C की value 12 है 12 है ठीक है सबसे पहले हम इनको real value के अंदर convert कर लेंगे ठीक है real digits के अंदर real value के अंदर इनको convert कर लेंगे नमबर एक नमबर दो पे हम फिर वही कहाने शुरू हो जाती है वही रमायन शुरू हो जाती है जो हम अभी करके आए है अब हम क्या करेंगे यह मान के चली हमारे पास real value आ गई है ना अब इसको हम क्या करेंगे अब देख 16 लिख दिया 16 लिख दिया 16 लिख दिया इनकी पाँवर लिख दिया 012 012 ऐसे हमने पावर लिघे दी क्यूंकि 3 ही डीजिट है तो 3 वार 16 लिख लिख दिया अब हम बात करते हैं अब क्या करेंगे यह जो पावर है पावर को हम convert करेंगे दोस्तों सोला की पावर 0 किसी भी digit की पावर 0 1 very good श्यावास समझ गए वे आप तो very good जी वन आ गया फिर 16 की पावर 1 ये कितना आ जाए है 16 16 की पावर 2 16 को 16 से गुना करेंगे तो 256 यहां पर हमारे पास आ जाएगा ठीक है यह आ गया यह step number 1 कई वार रटवा दिया है तोड़ दूआ अगर भूल दे तो ठीक है यह चीज आगी हमारे पास पावर में convert करने के बाद step number 2 में हम क्या करेंगे यह जो power convert करने के बाद आई है यह इसको हम real digit के साथ multiply कर देंगे ठीक है तो यह हमारे पास पावर आगी इनको इनके साथ multiply करेंगे एक को 9 से करेंगे 9 आ जाएगा 16 को 12 से कुना करेंगे तो 192 आ जाएगा और 256 को जब 10 से multiply करेंगे तो 2560 हमारे पास आजेगा और step number 3 में क्या करेंगे step number 3 में इन सभी को जोड देंगे इन सभी को plus कर देंगे very good आगे ना समझ जाम है कितना आसान है यार कितना आसान है कितना आसान है है ना जी वेरी गुड वेरी गुड शाबास जी चलिए एक अबार फिर से समझाओं समझा दूँ चलिए जल्दी से मैं समझा देता हूँ AC9 है और इसकी जो बेस है दोस्तो 16 है सबसे पहले AC9 को real value के इंदर convert करेंगे 99 होता है C की value 12 होती है A की value 10 होती है और उसके बाद में हमारे पास बेस 16 है तो 16 16 16 लिखेंगे और इनकी power 0, 1, 2 लिख दिया और इन power को हम convert करेंगे 16 की power 0, 1, 16 की power 1, 16, 16 की power 2, 256 अब ये जो हमारे पास power convert करने के बाद बीजिट आईए इनको हम ये जो real value है इसके साथ multiply करेंगे इसको इससे multiply करेंगे इस तरह से इनको 9 से 1 से किया 9 आ गया 12 को 16 से किया करेंगे तो 192, 10 को 256 से करेंगे तो 2560 आ गया और step number 3 के अंदर क्या करेंगे इन सभी को हम multiply प्लस कर देंगे तो ये हमारा answer आज हैगा ठीक है तो AC 9 hexadecimal number है इसका decimal number में convert करेंगे तो 2761 decimal number इसका आ जाएगा ठ्या भई आगया आप सभी को समझ में अच्छे से समझ में आगया जी very good कोई बात नहीं अगर कोई problem है तो आप हमें whatsapp पे message कर सकते हैं या फिर हमें comment box के जिरिए बता सकते हैं और अब आप सभी के लिए एक task देके जा रहा हूं और जो भी task को करेगा इस question को करेगा उसको मैं करोना की vaccine free में लगवाऊंगा सचीज में मेरी मोदी से direct जान पहचान है ठीक है चलिए one one zero zero one zero ये हमारा है दोस्तों क्या है हमारा binary number है ठीक है binary number है और इसको हमें convert करना है decimal number में convert करना है ये होगे हमारे दो question mark होगे और इसको convert करना है decimal के अंदर ठीक है आगी बात समझ में one one zero zero one zero ये हमारा binary number है base two है इसको convert करना है decimal number के अंदर और जो भी हमारा बेहन भाई इसको करेगा उसको corona vaccine free में लगवाएंगे मोदी से मेरी direct जान पहचान है फिर मत बोलना कि मेरे को बताया नहीं है ठीक है तो अपने answer comment box के अंदर डालना में देखता हूं कितने कितने लोग कर पाते हैं कितने दोस्त कर पाते इसको ठीक है तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही और आगे की वीडियो में दोस्तों हम क्या करेंगे आगे की वीडियो में भी मैं आपको बता देता हूं कि अभी तो जै से किस तरह से करते हैं ठीक है और एक मिनेट रुकी हमझी डैसिमल को हम बाइनरी में किस तरह से कंवर्ट करेंगे फिर डैसिमल को जेंखे discutzend me किस तरह से करेंगे यानिकी उल्टा करेंगे ठीक है तो आप देखना नेक्स्ट वीडियो देखना बहुत मज़ा आने वाला है और इस से related और भी मैं बहुत question आपको करवाने वाला हूँ और आपके भेजे में गुरुशा के छोड़ों हमें चाहे मेरे को कुछ भी करना पड़े ठीक है तो चलिए दोस्तो आज के लिए वसी तना ही thank you very much और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारी एप निमीजनेट डाउनलोड नहीं किये तो जल्दी से हमारी एप निमीजनेट डाउनलोड कर लीजिए उसके अगर आपको सभी study material मिल जाएगा पलस में आपको 2012 से लेके 2020 तक topic wise question मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तो thank you bye bye